नमस्कार मैं नवल किशोर्थ निरोथरपिस्ट और निरोथरपी की प्रैक्टिस मैं पिछले 19 साल से कर रहा हूं। इन 19 साल के अनुबब में मैंने बहुत सरे ऐसे पेशेंट देखे जिनको नाभी की समस्या हैं। लेकर उनको पता ही निए कि नाभी की समस्या होती क्या है। अगर आपको भी पेट की समस्या हैं, तो उस पेट की समस्या का इलाज कराने से पहले एक बार नाभी जरूल चेक करा लीजे। क्योंकि नाभी की वज़े से आपके पेट के सभी ओर्गन डिस्टर्ब हो सकते हैं नाभी हमारे पेट का सेंटर बिंदू है और ना किवल पेट का सेंटर बिंदू है बलकि यह हमारी पूरी बॉड़ी का सेंटर बिंदू है कभी आपने सरकस में देखा हो तो कोई लड़का या लड़की अपनी नाभी को किसी डंडे को ऊपर रखकर यानकि हम किसी डंडे के ऊपर नाभी के ऊपर टिका दें तो हमारी पूरी बॉड़ी का बैलेंस बन जाता है जासे आपने देखा होगा इस तरीके से लेट जाएं और यह नाभी है यहां कोई डंडा है तो पूरी बॉड़ी का बैलेंस क्या है आपके दंडे पर बन जाता है पूरी बॉडी का ना आप इधर गिरेंगे ना कभी इधर गिरेंगे को कि वो डंडा कहा रखा है आपकी नाभी के ऊपर रखा है यानिकि नाभी उस डंडे के ऊपर टिकी है अब इसका मतलब क्या हुआ आपका ना किसी भी बस्तू का अगर सेंटर है तो वो उस जिएक पर बैले इस तरीके से रहती है इसे बिगर हमारी नाभी हमारे सरीर को संतुलित कर सकती है और यह नाभी जब हट जाती है तो पेट की एक नहीं अने को समझने आ सकती है इस वीडियो में आपको सिंपल तरीके से बताऊंगा कि हम नाभी को कैसे चेक कर सक नाभी को चेक करने के लिए पेशेंट तीन से चार गंटे पहले खाली पेट होना चाहिए और पेट मुलायम होना चाहिए यान की कुछ खाया हुआ नहीं होना चाहिए इसके लिए हम क्या कर सकते हैं दो तरीके हैं पैरों को मोड कर भी नाभी को चेक कर सकते हैं पैरों को करेंगे और नाभी पर होने वाली धड़कन दगदग दगदग वाली धड़कन को मैसूस करेंगे कि इनकी धड़कन नाभी पर है या नहीं है अगर नाभी पर धड़कन नहीं है तो थोड़ा सा उपर चेक करेंगे और थोड़ा सा नीचे की तरफ चेक करेंगे और थोड़ा सा दाएं और थोड़ा सा बाएं चेक करेंगे ना भी आपको ना भी के ही चारो जरफ कहीं न कहीं मिल जाएगी जलकि ना भी अगर अपनी जगे से खिसकी होगी तो ना भी उपर हो सकते हैं ना भी नीचे हो सकते हैं ना भी दाएं हो सकते हैं और इसकी वज़े से आपको ये धड़कन नाभी पेना होका नाभी के आसपास के एरिये में महसूस होगी जहां ये धड़कन महसूस हो रही है ये समझ लीजे नाभी आपके उसी धारेक्शन में उसी इस्तिति में उसी तरफ खिसक गई है अब जुरूत ये हैं कि हम उस नाभी को कैसे चेक करें यानि कि उसको सेट कैसे करें तो सेट के लिए मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगो कि हम किसी की नाभी को खिसक जाने पर उसको ठीक कैसे करेंगे आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल बटन जुरूल दवाईए ताकि एंसी ही हेल्ट की वीडियो का नोटिफिकेशन आपके बाद सबसे बले पहुँचे हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बने रहने के आप सब का बहुत बहुत नहींवाद